हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स डियर। तो कहिए कैसे हैं बेटा आप सब? I hope you are all is well. तो आपकी वर्कशीट है ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट नंबर है बेटा सिक्स आप। तो बेटा ये आपकी कक्षा सिक्स की विज्ञान की वर्कशीट है। तो आज बेटा आपकी दो वर्कशीट कौन सी आई है? एक तो आपकी ये विज्ञान की वर्कशीट आई है और दूसरी आई है आपकी इंग्लिश की वर्कशीट। तो जैसे कि यहाँ पर विद्यार्थी को अपना नाम लिखना है बेटा और यहाँ अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना है। ये वर्कशीट आपकी 14 अक्टूबर 2020 की यानी कि आपकी बुधवार की वर्कशीट है। तो चलिए बेटा शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को बेटा प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली वर्कशीट टाइम से मिलती रहे और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है भोजन के घटक। तो चलिए शुरू करते हैं। विटामिन, यद्यपि ये बहुत ही कम मात्रा में आवश्यक है। विटामिन हमारे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। कई प्रकार के विटामिन कौन कौन से होते हैं बेटा? Vitamin A, B, C, D, E and K, जो हमारे शरीर की आवश्यकता है और इसमें से प्रत्येक विभिन्न खाद्य पदार्थों में पाया जाता है। यानी कि ये विटामिन किसमें पाए जाते हैं बेटा? जो हमारे खाने की वस्तुएँ होती हैं, जो हमारे खाने के पदार्थ होते हैं, उसमें विटामिन जो है पाया जाता है। आगे है बेटा कि जो है हमारे शरीर के कामकाज के लिए एक विशिष्ट भूमिका निभाता है। जो है विटामिन्स हमारे शरीर के कामकाज के लिए एक विशिष्ट भूमिका निभाते हैं। आगे है बेटा, देखिए यहाँ पर ये विटामिन कौन कौन से होते हैं? A, B, C, D, E और के भी होते हैं। तो इनके स्रोत दिए गए हैं और कार्य दिए गए हैं। जैसे विटामिन ए किन में होता है बेटा? गाजर में होता है, आम में, जिगर में, कॉड लीवर ऑयल में। और ये क्या कार्य करते हैं? विटामिन ए में अगर हम गाजर, आम, जिगर, ऑयल ये सारी चीजें खाएँगे तो ये हमारे आंखों, बालों एवं त्वचा के लिए उत्तम है। आगे है बेटा विटामिन बी। विटामिन बी के कौन से स्रोत हैं बेटा? ईस्ट है, मांस है, मछली है, दूध है और हरी सब्जियां हैं। ये अगर हम ये सारी चीजें खाएँगे तो इनसे हमें क्या मिलेगा बेटा? विटामिन डी मिलेगा और vitamin D B sorry vitamin B मिलेगा। और विटामिन बी क्या करता है? हमारी मांसपेशियों, हमारी तंत्रिकाओं के लिए और उनकी वृद्धि के लिए जो है ये काम करता है। आगे है बेटा विटामिन सी। विटामिन सी किसमें होता है? नींबू, नारंगी, आंवला, अमरूद, टमाटर में विटामिन सी होता है। यह हमारे दांत और मसूड़ों को स्वस्थ रखते हैं बेटा और इससे रोगों के प्रति प्रतिरोधक अक्षमता जो है कम होती है। आगे है बेटा विटामिन डी। विटामिन डी क्या करता है? विटामिन डी के कौन से स्रोत हैं? दूध, मक्खन, कॉड, लीवर ऑयल, धूप के संपर्क में, यानी कि हमें धूप से भी जो है क्या मिलता है? विटामिन डी मिलता है।
विटामिन डी से क्या होता है बेटा? कैल्शियम का उपयोग करके जो है हड्डियाँ और जो हमारे दांत वो मजबूत होते हैं। तो ये थी बेटा कुछ विटामिन्स और उनके स्रोत और उनके लिए क्या क्या कार्य करते हैं। अब है बेटा खनिज लवण। खनिज लवण हमारे शरीर को बहुत कम मात्रा में इनकी आवश्यकता होती है। वो शरीर के विभिन्न भागों के निर्माण, जीवन की विभिन्न प्रक्रियाओं को पूरा करने में मदद करते हैं। वे पौधों से मिलने वाले खाद्य पदार्थ और पशुओं से मिलने वाले खाद्य पदार्थ दोनों से ही प्राप्त किए जाते हैं। पौधे पौधे जैसे कि बेटा, पौधे मिट्टी से खनिज अवशोषित करते हैं, पशु पौधों से भोजन प्राप्त करते हैं, इसीलिए पशु से मिलने वाले खाद्य पदार्थ पदार्थों में खनिज होते हैं। तो देखते हैं बेटा कौन कौन से जो है खनिजों पदार्थों में कौन से कैल्शियम किसमें क्या होता है। तो सबसे पहले है बेटा खनिज हमारा कैल्शियम, फास्फोरस, आयरन और आयोडीन। सबसे पहले है कैल्शियम। कैल्शियम किसमें होता है बेटा? दूध में और हरी सब्जियों में कैल्शियम होता है। और ये क्या कार्य करता है? कैल्शियम हड्डियों एवं दांतों के निर्माण के लिए रक्त के थक्का जमने में मदद करता है, यानी कि जो है रक्त को जो है प्रभावित करता रहता है, संचित करता रहता है, रक्त को, हमारे रक्त को जो है संचारित करता रहता है, इसको थक्का जम, जमने में मदद करता है। आगे है बेटा फास्फोरस। फास्फोरस जो है किसमें होता है? मांस, मछली और अंडे। ये क्या करता है बेटा? हड्डियों एवं दांतों के निर्माण के लिए सहायक होता है। इसके बाद है बेटा आयरन। आयरन किसके लिए सहायक है? कौन से स्रोत होते हैं? लीवर, मांस, हरी सब्जियां। इनमें क्या होता है बेटा? आयरन होता है। और ये किसमें सहायक है? ये शरीर में रक्त निर्माण के लिए सहायक है। तो आयोडीन, आयोडीन किसके स्रोत है बेटा? समुद्री खाद्य पदार्थ, आयोडीन युक्त नमक। तो ये शरीर की वृद्धि के लिए आवश्यक है। तो आगे है बेटा, देखिए आप, आइए हम अभ्यास करें। सबसे पहले है हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाने के लिए विटामिन का नाम बताइए। तो हड्डियों जो है दांतों को कौन सा विटामिन मजबूत करता है बेटा? यहाँ पर हम लिखेंगे विटामिन, विटामिन डी। कौन सा करता है बेटा? विटामिन डी। हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाने के लिए विटामिन डी सहायता करता है। इसके बाद है बेटा सेकंड नंबर पर है विटामिन सी हमारे दांत और मसूड़ों को स्वस्थ रखने में, बनाए रखने में मदद करता है। तो यहाँ पर बेटा देखिए जैसे ब्लैंक दिए गए थे, हमने यहाँ पर जो है फिल करने हैं कि विटामिन सी किसमें और किसमें हमारे दांत और मसूड़ों को स्वस्थ रखने में मदद करता है। आगे है बेटा समुद्री भोजन में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो कौन सा पाया जाता है? आयोडीन।
समुद्री भोजन में बेटा कौन सा खनिज पाया जाता है? आयोडीन। आगे है फोर नंबर पर है हमारा कि गाजर खाने से आपकी आंखों की रोशनी बढ़ने में कैसे मदद मिल सकती है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि जो है देखिए गाजर में विटामिन ए होता है जो कि हमारी आंखों की रोशनी बढ़ने में मदद करता है। आगे है बेटा हमारा फाइव पर है, हमें कैल्शियम की आवश्यकता क्यों होती है? तो जो है कैल्शियम क्या करता है, हमें कैल्शियम की बहुत आवश्यकता है क्योंकि कैल्शियम हमारी हड्डियों एवं दांतों को स्वस्थ रखती है और रक्त का थक्का जमने में भी मदद करता है। तो ये था बेटा हमारे प्रश्न नंबर फाइव का आंसर। आगे है बेटा सिक्स पर है, यदि आप मांस, मछली, अमरूद खाते हैं तो आप इन खाद्य पदार्थों से कौन सा विटामिन प्राप्त कर रहे हैं? तो यहाँ पर हम लिखेंगे बेटा कि हम इन खाद्य पदार्थों से विटामिन बी, देखिए जैसा हमने ऊपर पढ़ा था, अगर आप जो है क्या खाते हैं, मांस, मछली और अमरूद, तो मांस और मछली तो किसमें है, विटामिन बी में है, और जो है अमरूद किसमें है, विटामिन सी में है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे इन खाद्य पदार्थों से विटामिन बी व सी प्राप्त कर रहे हैं। तो ये थी बेटा आपकी जो है क्लास सिक्स की वर्कशीट साइंस की। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। Thank you, thanks for watching.